हाई गाईज कैसे हो आप सब आप सब मस्त और स्वस्त हो तो आप भी मैं सुबह से सोई सोई अब भी उठी हूँ थोड़ी सी तब यह ठीक नहीं है क्योंकि अब लोग को पता है तो है कल से शावन स्टार्ट है तो कुछ घर का साफ सफा यह सब करने में कल थोड़ा टाइम ल हो गई है कि थोड़ा सा जुखाम हो गया है इस शकल में मैं सॉट भी नहीं बना पाई और अब इस सुबह से लेटी लेटी अभी उठी हो थोड़ी मेंडिशन खाए थी तो थोड़ी राहत मिली है पूर पसीना-पसीना हो गया है तो वहीं अभी आराम मिला है पहले से तो मुझे पता है आप लोग सौट को बहुत मिस करते हो और बोलते भी हैं तो I am sorry क्योंकि मुझे भी अच्छा नहीं रखता है जिस दिल मैं सौट नहीं बना पाती हूँ और आज मेरे में थोरी सी भी हमत नहीं है सौट बनाने की अगर थोरी सी भी रहती न जीरो परसेंट भ बना रही हूँ देख सकते हो मेरा आँख में सूजी है सोए सोए इतना मतलब नीद आ रही है और कल से सावन स्टार्ट हो चुकी है तो मेरे सारे यूटूब फैमली को मेरे तरफ से हैपी शावन तो चलिए अगर तब रिठीक हो जाएगी आज अबी थोरी आराम मिल रही है पर खरे होने की हिमत नहीं हो रही है और तब बित में उतना मूड भी नहीं अच्छा लगता है ना पर मुझे पता है आप लोग फैमली हो तो बता दिये आप लोग समझेगा जरूर और हम तब तक यही वीडियो को से काम चला लेजे कल आ जाएगी सोट देखिएगा और र उतना आज बेडियो नहीं बना पैए और मुझे खुद बहुत अफ्सोस है कूंकि मुझे मैं सो ons नहीं बना पैए क्योंकि मुझे भी उखते है कर मां मुझे खरी और म Executive front बना पर मैं बना मतलब नहीं खड़ी हो पाड़ी हूं अच्छा नहीं लग रहा है मतलब सर घूम रहा है और आप लोग तो सकल से देखी सकते हो कि ऐसा लग रहा है कितना आग फूल गया है तो चलिए अब भी हम जा रहे हैं थोड़ी सी फिर नास्ता करने के लिए और तोफर का बैरेशिर भी है इसलिए सोई सोई यार बहुत अजीब लग रहा है और जब भी तब वित खराब होती है ना तो मम्मी की बहुत याद आती है मन करता है मम्मी के पास चले जाए पर ऐसा हो नहीं सकता है ना क्योंकि अक्सर तबेत और मौसम कर तो कोई ठीकाना नहीं रहता है कभी भी खराब हो सकती है और हाँ मेरा बस अगर शले तो मैं हमेशा मामी के पास जाके ही तवित खराब गरूँ क्योंकि मुझे उनका प्यार मिलता है मुझे बहुत अच्छा लगता है और हाँ यहाँ भी है केर करने के लिए पर आज हो नहीं है आपिस में है वो बोले थी सुवा में हम नहीं जा रहे है आप आपके पास रहेंगे पर मैंने बोला नहीं चले जाएए अब ठीक हो और थोरा माइंड अच्छा नहीं लग रहा है फीवर हो गई थी ना इसे चक्कर में तो चलिए आप मिलेंगे जरूर